मशकार मैं हूँ आपके साथ इंशा नेशनल लूड़ी 24 पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागात है ये खबर सिधार्ट नगर से अपहरड का खुलासा सिधार्ट नगर जिले के असोची सर्वलांस और मिश्रॉलिया थाने की पुलिस ने 5 शाते अभियुक्तों को गिरफ़तार करने में सफलता हासिल की है बता दें ये 5 अभियुक्त सिधार्ट नगर जिले में हुई अपहरड के साथ कई घटनाओं में वा पुलिस की इस काम्यावी पर प्रेस कॉन्फरेंस कर पुलिस कप्तान यश्वीर सिंग ने पूरे मामले की जानकारी दी आगे की रिपोर्ट देखिए असे दुदर सिद्धी के साथ कर दोरे च derechos साथ, और प्रेस कर दो दो ... कर दो दूरे मामले की जानका ने प्रेस काम्या ओ सेरी जानtha सिकत्ति दिदी physician प्रेसित काम्या की में पुलिसуск्ट वुलिस की जानकारी कि आथ पूरा मून देगिये जनपर सिधार्टनगर में आज पांच लोगों की सर्भुलांस ने और धाना सिधार्टनगर और धाना सिधार्टनगर और थाना मिश्योलिया की पुलीस ने काम किया है पिछले कुछ दिनों पहले एक राजंग सोनी करके सुनार थे उनके उपर पेंचकस से हमला किया गया था नोवे महीने में तीन-चार लड़कों ने उनके हमला किया था उन्होंने बताया था जो CCTV फुटेज में भी उनके फोटो आये थे इसके बाद अभी दिसंबर के माह में एक आदमी विंदेश जैश्वाल का अपरण करके मार पिटाई करके दूसरे जनपद में बस्ती में उन्हें फेक दिया गया था बोलर हो गाड़ी से अपरण करके तो इसमें दोनों में जो पुलिस को जानकारी मिली थी अपने जो सुत्रों से जानकारी मिली थी ये पता चला था कि दोनों में जो लड़के हैं जो गटना करने वाले हैं वो सेम है तो इसमें टीम लगी हुई थी और सोजी सर्विलांस ने सर्विलांस की मदद से और मुक्बिर की सूचना पे पांच लड़कों को गिरफतार किया है और इन में से एक जो अभिवांचीत है वो थाने का हिस्टी शीटर भी है बढ़का नाम का उसके पुराने अपरादिक रिकॉर्ड है इन लोगों का भी खंगाला जा रहा है जो घटना में परियुक्त बोलरो गाड़ी थी और इससे पूर जो राजन सोनी के साथ मारपीट की घटना में जो परियुक्त स्प्लेंडर गाड़ी थी वो दोनों पुलिस ने बरामत कर लिये जुनके पास में हतियार था वो भी उसकी विमलेश नाम के इस आदमी से कुछ रंजीस थी इसी को लेके उसने इसका प्रण करवा के मारपीटाई इसके साथ में कराई थी हाँ यह अच्छा काम पुलिस ने किया है और यह एक नया गैंग तयार हो रहा था जन्दपद में जो इसके अलावा है दो मुकदमे दर्ज हैं इसके अलावा भी बहुत से लोगों से इन लोगों ने हल्की फुल्की मारपीट और मनबढ किसम के लड़के थे अच्छा काम एसोजी सर्विलांस ने और धाना पुलिस ने किया है इसमें बीस हजार का इनाम मेरी तरफ से ने दिया गया पांच लोग हमने पकड़े हैं और अभी दो लोग और हमारे वांचित हैं